Hello students, I am Lakshmi Yadav, your science teacher. Today we will discuss about one more topic of chapter third, the name of topic fiber. इससे पहले पिछली वीडियो में हमने मिनरल्स और विटामिन्स के बारे में रीड किया था। आज हम फाइबर्स के बारे में रीड करेंगे। Fibre और roughage is plant based food that the body can not digest. Fibre और रफेज जो है वो पौधे आधारित भोजन है जिसे शरीर पचा नहीं सकता है। It passes from the small intestine to the large intestine without being digested. ये छोटी आंत से बड़ी आंत तक बिना पचाए गुजरता है। Then why should we have such food? फिर हमें ऐसे भोजन क्यों करना चाहिए? Two important reason are that it prevent constipation, difficulty in passing stool and is good for general health. दो महत्वपूर्ण कारण है कि यह कॉन्स्टिपेशन, कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज, कब्ज को रोकता है और समान स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। कब्ज यानी कि भोजन जो हमारा होता है उसको पासिंग करने में डिफ़िकल्टी होती है, यानी कि जो मल हमारा होता है उसको बाहर निकालने में जो कठिनाई होती है उसी को हम कब्ज कहते हैं। फिर हमारा कुछ यहाँ पे पॉइंट दिया गया है, vitamin E, vitamin A is important for the eyes and for the body ability to fight agents disease. Vitamin A आँखों के लिए और शरीर के रोगों से लड़ने की क्षमता के लिए महत्वपूर्ण है। अगर विटामिन ए की कमी आपके बॉडी में होती है तो आपको आइज प्रॉब्लम्स हो सकती है। It is present in red, yellow और orange fruit and vegetables such as tomatoes, carrots, bell peppers, apples, orange, papayas, pumpkins and sweet potatoes. यह लाल, पीले या नारंगी रंग के फलों और सब्जियों में मौजूद हैं, जैसे टमाटर, गाजर, बेल, मिर्च, सेब, संतरा, पपीता, कद्दू और शकरकंद। It is also present in dark green leafy vegetables, peas, milk, egg, ghee, butter and liver. ये गहरे हरे पत्तेदार सब्जियों, मटर, दूध, अंडे, घी, मक्खन और जिगर में भी मौजूद होता है, यानी कि इन सभी चीज़ों में विटामिन ए पाया जाता है। अगला पॉइंट है, there are many type of vitamin B. Vitamin B कई प्रकार के होते हैं, जैसे vitamin B one, vitamin B two, vitamin B three, vitamin B six, vitamin B seven, B twelve, इस तरह बहुत सारे विटामिन इनके टाइप होते हैं। They are very important for the normal functioning of the body. ये शरीर के सामान्य कामकाज के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं।
In general they are present in milk and milk product, egg, meat, fish, grains, pulses, nuts and bananas. सामान्य तौर पर ये दूध और दूध उत्पादों यानी दूध से बनी चीज़ें, अंडे, मांस, मछली, अनाज, दालें, अखरोट और केले में मौजूद होते हैं। वहीं की विटामिन बी बी जो है इन सभी चीज़ों में पाया जाता है। उसके बाद vitamin C is needed for healthy skin, gums, eyes, bones and heart. Vitamin C स्वस्थ त्वचा, मसूड़ों, आँखों, हड्डी और दिल के लिए विटामिन सी की आवश्यकता होती है। It also help to heal wound and to fight agents germs. ये घावों को भरने और कीटाणुओं से लड़ने में लड़ने में भी मदद करता है। It is present in all kind of limes, lemons, orange and other juicy, sweet and sour fruits called citrus fruits. ये सभी प्रकार के नींबू नींबू संतरे और अन्य रसदार मीठे और खट्टे फलों में मौजूद है, जिन्हें खट्टे फल कहा जाता है। यानी कि विटामिन सी जो होता है वो खट्टे फलों में पाया जाता है। It is also present in amlas, guavas, bananas, tomatoes, bell peppers, chillies, strawberries, kiwis, broccoli and cauliflowers. ये सभी प्रकार, ये आमलस, अमरूद, केला, टमाटर, बेल मिर्च मिर्च, स्ट्रॉबेरी, कीवी, ब्रोकोली और फूल गोभी में भी मौजूद है। यानी कि विटामिन सी इन सब चीज़ों में भी पाया जाता है, यानी कि खट्टी चीज़ों में, खट्टे फलों में और इन सभी चीज़ों में भी विटामिन सी पाया जाता है। फिर हमारा है अगला vitamin D. Vitamin D is called the sunshine vitamin. Vitamin D को सनशाइन विटामिन कहा जाता है because the body produce it when the skin is expose to sunlight, क्योंकि त्वचा सूर्य के प्रकाश के संपर्क में आने पर शरीर इसका उत्पादन करता है। Those who do not get enough sunshine can get vitamin D from milk, butter, ghee, cheese, fish and eggs. जिन लोगों को पर्याप्त धूप नहीं मिलती है वे दूध, मक्खन, घी, पनीर, मछली और अंडे से विटामिन डी प्राप्त कर सकते हैं। Together with its partners calcium and phosphorus, vitamin D protects the health of the bones and teeth. अपने सहयोगियों कैल्शियम और फास्फोरस के साथ विटामिन डी हड्डियों और दांतों के स्वास्थ्य की रक्षा करता है।